आरबीआई के आंकड़ों में सामने आया है कि वित्त वर्ष 2018-19 के दौरान देश में बैंक फ्रॉड के 6,801 मामले सामने आए, यानी बैंक धोखाधड़ी के मामलों में 74% का इजाफा हुआ है। धोखाधड़ी का कुल राशि 71,543 करोड़ रुपए तक पहुंच गई। रिजर्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार वित्तीय साल 2017-18 में 5,916 मामले दर्ज किए गए थे और इनमें 41,167 करोड़ रुपए का फर्जीवाड़ा पकड़ा गया था। वित्त वर्ष 2018-19 के दौरान सबसे ज्यादा फर्जीवाड़े के मामले में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में दर्ज किए गए हैं। इसके बाद निजी क्षेत्र और विदेशी क्षेत्र के बैंकों का स्थान आता है। केंद्रीय बैंक की रिपोर्ट में कहा गया है कि राज्य सरकार द्वारा संचालित बैंकों में वित्तीय साल 2018-19 में धोखाधड़ी के कुल 3,766 मामले दर्ज हुए और बैंकों को 64,509.43 करोड़ रुपए की चपत लगी। इसी तरह वित्तीय साल 2017-18 में धोखाधड़ी के 2,885 मामलों में बैंकों को 38,260.8 करोड़ रुपए का नुकसान उठाना पड़ा। 100 करोड़ रुपए या उससे अधिक के बड़े फर्जीवाड़े के मामलों का पता लगने का समय औसतन 55 महीने रहा है। इस दौरान 100 करोड़ रुपए से अधिक की फर्जीवाड़े की राशि 52,200 करोड़ रुपए रही। सबसे ज्यादा फर्जीवाड़े के मामले अग्रिम राशि से जुड़े रहे हैं। इसके बाद कार्ड, इंटरनेट और जमा राशि से जुड़े धोखाधड़ी के मामले सामने आए। Bureau report.